तत्र भवताम समेशाम सम्स्कृत EPG पाठ शालायाम स्वागतमस्ति अखम यद्वीर स्वरूप शास्तरी राष्टरिय सम्स्कृत सम्स्थानस्य लखनवपरिसरे व्याकरणविभागया ध्यापकोशमी अत्र एपीजी पाटशालायाम मत्कृते विशयाह प्रदत्ताह वरतते सम्स्कृत वाक्य सम्रचना सिध्धानताह इती सम्स्कृत वाक्य सम्रचना सिध्धानते इत्यस्मिन विशये सम्स्कृत इती पदम समागतमस्ती अतहा किम नाम संस्कृतम, किम संस्कृतस्य महत्वम, किम अर्थम संस्कृत भाषा अध्ये तव्या इत्यादी विशयाहा अस्मा कम समेशाम पुरताह समायांती अतहा संस्कृत विशयापी अस्मा भी अवश्यम किंचेद वेधितव्यम इतिक्रत्वा अस्मिन अध्याए संस्कृत भाषा अयाहा महत्वम पृतिवाधितमस्ति तदन अंतरम अस्मिन विशये वाक्यम इतिपदम समागतमस्ति अतह किम नाम वाक्यम वाक्यस्य किम स्वरूपम इत्यादी विशयय पी अस्मा भी अवस्यम वेधितव्यम अतह वाक्य विशयय अत्र प्रथम अध्याय बहवाः विशयाह चर्चिताह संती तद नंतरम वाक्य निर्माने केके विशयाह नितांतम अपेक्षंते तेशाम सरवेशाम पी विशयानाम अस्मिन प्रथम अध्याई संग्रहनम कृतमस्ति तेशाम सरवेशाम पी विशयानाम अत्र क्रमेण अस्मिन अध्याई व्याख्यानमाहं करिश्यामे अतहा भवंता अस्मिन विशय दत्ता वधानाह भवंतु किन्चा अस्मिन अध्याए वाक्य निर्वान समय पदम वाक्यम विभक्तयाह संख्या संखेय इत्यादी विशय पी चर्चा भीतास्ती अताह एतान सर्वान पी विशयान भवंता सम्यक जानन्तु येन वाक्य निर्माने भवताम अत्यन्तम उपयोगो भविश्यती इदानीम क्रमेन अहम एकईकम विशयम स्विकृत्य प्रतिपादनम करोमी देवीम वाचम अजनयंत देवास्ताम विश्वरूपाः पशवोवदंती इतिर्गवेदे कथितमस्ती संस्कृत भाशायाम वाक्य समरचना सिध्धान्त विशयक ज्यानात प्राक इदम पी नितांतम जिग्यासितव्यम यत किम नाम संस्कृतम किंच आमुस्य स्वरूपाम किम वातस्य महत्तम किंच ऐतिहम किमर्थम अध्येतव्यम इत्यादी एतान सर्वान नपी प्रश्णान हर्दिनिधाय संस्कृत वाक्य समरचना सिध्धानतह इत्य एतत विशय संस्कृतिती शब्दा घटकतया प्रविष्टत्वात संस्कृतस्य प्रसंगहा अता अतत प्रसंगान रोधे नापी संस्कृत विशय नूनम किंचित अस्माभी प्राचियन काला देव भारतिय ज्ञान विज्यान स्य दिव्यतत्वानि भाशयामें स्यामें निवध्धानि वरतन्ते। विश्वस्मिंन भिश्वे पर्थम ज्णस्य मूलाधाराह तावत वेदाह एव तैच वेदाह संस्कृत भाशया एव लभ्यंते। तस्मात नकेवलम संस्कृत स्वैशिष्ट्यम भारते एवो अपितु अखिले संसारे अवलोक्यते इयम संस्कृत भाशा रूपा दैवीवाक ब्रह्म मुखाद निस्वता अतयो भरत्रिहना स्विये वाक्यपदिये उदगोशितं अनादि निधना नित्या आदव वेदमई दिव्या यत सर्वा प्रवर्त्यह भाशया एव लोके जनाह परस्परं भावा भिव्यक्तिम कुरुवते अतयो आचार दंडी काव्यादर्शे प्राह वाचाम एव प्रसादेन लोकयात्रा प्रवर्तते इदमंधतमकृत्स्नम जायत भुवनत्रयम यदि शब्दा फयम जोती रासंसारम नदी प्यते भाशा सततम मानवानाम्हदी संचरती भाशा एव मानव जीवनस्य सारभूता रसहा तथाचा उक्तम छांदोग्योबनिशदी पुर्शस्यवाग रसहा वाच रिगरसहा इती एता द्रिग भी ही सुधावच नई ही परिपूर्णा संस्कृत भाशा दिव्या भव्या रम्या मधुरा सनातना चेती किंचा एशा संस्कृत भाशे प्राचीन काले लोक भाशा आशीत इत्यव अस्मा भी अवस्यम वेधितव्यम अता एव भगवान पान नहीं अश्टाध्यायाम दूरात संबोधने इती सूत्रेन दूरा अखवाने पुलतत्तम विदधाती प्रत्यभिवादे अंतिम स्वर पुलतत्तम चा विदधाती अता वयं जानी महा यत संस्क्रतम प्राचीन काले लोकी का नाम भाशा आशीत इती एतेन व्यभरत भाशा रूपेन संस्क्रत स्प्रयोगो लक्षते रामायन काले महा भारत काले इचा संस्क्रत भाशा इव लोका नाम व्यभरती भाशा अभूद इती वैदेशिक इरपी निर्विवादं उरीक्रियते हनुमान अशोक वाटिकायां सीतां प्राप्य संस्क्रतम आश्रित्ययो विवक्षती वाचां चोदा हरिश्यामी मानुशेमी इह संस्क्रतां रावणं मन्यमानामां सीता भीता भविश्यती बौध कविरव अश्वघोषः प्राक्रत भाषाम परित्यज्य बुध्य चरित सउंदरानंदन काव्यद्वयम संस्क्रत भाषायामेव लिखितवान भाषा शास्त्रियम महत्तोम पी संस्क्रतस्यनातिरोहितम विदुशाम भाषा विज्याने धनि विज्ञानं शब्ध विज्ञानं अर्थ विज्ञानं वाक्य विज्ञानं इती चत्वारो भेदाह भवंती एतेषु चतुर शुःपी परिक्षणे सती संस्कृत भाषा सरवेषु खेत्रेशु समर्था भवती अतेयो विंटर निट्स महाशया, संस्क्रत भाशाम भाशा विज्ञानस्या, आधारत्वेन स्विकरोती, उक्तन चातेन. In the earliest ages, the Indians already analyzed their ancient sacred writings with a view to philology, classified the linguistic phenomena as a scientific system and developed their grammar so highly that even today modern philology can use their attainments as a foundation. S Adamskrt भाशा समस्त आρέ भाशानाम जननी वर्तते, यतो ही तत्रp 6 प्रतिषताद आरभ्य, अशीत प्रतिषतं यावत संस्कृत शब्दा अस्याम भाशाय्याम वर्तते, जर्मन, फ्रेंच, आंगल भाशा अदिश्यो पी महती संख्या संस्कृत स्य तत्सं तदभव शब्दानाम वर्तते यथा संस्कृत भाशायाम माता इती पदम वर्तते तथिव हिंदी भाशायाम पी माता फार्सी भाशाया मादर, आंगल भाशाया मदर, जर्मन भाशाया मतर, फ्रेंच भाशाया मेरे, ग्रीस भाशाया मेटर, लेटिन भाशाया मतर इत्युक्ते आसु भाशासु ये शब्दा हा मात्रिवाज का शंती ते सरवेपी शब्दा माता इत्यस्मात एव ग्रिहीता इतिवयं जानी महा एव में पिता सब्दा संस्कृते वरतते हिंदी भाशायाम अभी पिता फार्सी भाशायाम पितर आंगल भाशायाम फादर जर्मन भाशायाम वटर फ्रेंच भाशायाम पेरे ग्रीस भाशायाम पेट रित्यादया भावा शब्दा हा संस्कृत भाशाता इव ग्रिहीता हा इ अस्माकम सरवेशाम चिंतनम वर्तते एवमरित्या संस्कृत भाषायाम प्रभावो धरीद्रिश्यते अन्यासु भाषास्वपी अत्र केवलं मया कानिचित उदाहरनानी एवद दत्तानी भवंता इतोपी अस्विन विशय यतनम कृत्वा इतरान शब्दान पी ग्यातुं प अस्विन प्रथम अध्याये वाक्य सिक्यम लक्षणम इती निरूपी तमस्ती वाक्य पदिये कारस्य भरत्र हरेहे वाक्य विशय का अश्टव पक्षाह वरतंते अन्याई कादी नाम पी वाक्य विशय का मतानी उल्लखितानी वरतंते किंच चर्मे अस्विन अध्याये व की मनाम वाक्यम इती अस्माकम जिग्यासाभवती, यतोहीं वाक्य निर्मानाथ प्राक्वाक्यस किम स्रूपम इती अस्माभी अवस्यय वेधीतव्यं। क्रमवताम वरणानाम 사मुदाय वशेश पदम इती पदानाम समुदायो वाक्यम वाक्यम ही अभीपसितं अर्था भिव्यक्पिम करोती अता शब्द वेभारे वाक्यम्यो प्राधानियम भजते किन्तु रिते पदात वाक्यम ना भवितु मरहती तथीव चरते वरने भ्या पदम प्विनास्ती अतो व्याकरने वरननिमित्तानी पदनिमित्तानी चा कार्यानी वरतंते प्राया संधिकार्यानी वरननिमित्तकानी समासाधीनी कार्यानी चा पदनिमित्तकानी भवनती तरही स शिरशा नमती इत्यादु प्रथम वाक्ये कर्त्रिकारकेण अन्विता अध्येन क्रिया, दुतिये कर्त्रिकारकेण कर्मकारकेण चा अन्विता गमन क्रिया, चरमे वाक्येतु कर्त्रिकारकेण करनकारकेण चा अन्विता नमन क्रिया, अत्र सरवत्रकारकाणाम क्रियायाम अन्वयात भवंति इमानी वाक्यानी पदसमुदायह वाक्यम सुप्तिगंचयो वाक्यम एक तिंग वाक्यम इत्यादि इन्यपी वाक्य लक्षणानी शुरुति पथे आयांती एक तिंग वाक्यम नाम एक तिंग अंतार्थ मुख्य विशेश्यकम वाक्यम यथा इति वाक्यम अत्र वाक्य तिगंत पदद दोयम शुरू यते। तानि चा मतानी अत्र सिंगावलो के नियाएन विचार दिंते तत्रभवान भर्तरी वाक्य विषय वाक्य पदिये कारी का द्वयेन अष्टव पक्षान उद्धिशती आख्यात शब्दा संघातो जाती संघात वर्तनी एको नवयवह शब्दा क्रमो बुध्य अनुसंगरतिही पदमाध्यम प्रतक्सरवं पदम साकांग्षम इत्यपी वाक्यम प्रतिमतिर भिन्ना बौधा न्यायवादि नाम अर्थात न्यायदर्शिनाम विदुशाम वाक्य निर्माने अश्ठदा मती वर्तते अत्रन्यायाह नाम वाक्य विशय कह तरकह इती आख्यात शब्दह वाक्यम इती प्रतमा पक्षाह, संगात वाक्यम, संगात वर्तनी जाती ही वाक्यम, एको अनवयवा शब्दह वाक्यम, क्रमह वाक्यम, बुध्य अनुसंग्रती ही वाक्यम, आध्यम पदम वाक्यम, प्रतक सरवं पदम साकांग्षम वाक्यम, इत्यादया अश्टव पक्षाह, भरत्री हरिनाह, स्विये वाक्यपदिये, निरूपिता, एते शाम सरवेशाम अपी वाक्यानाम, व्याक्यानमत्र क्रमेन, भवताम सरवेशाम क्रते प्रस्तु यते, आख्यात शब्दाह वाक्यम इत्युक्ते, आख्यात शब्दाह एव वाक्यम, आख इत्यादव सुप्तिगंत चये वाक्यत्व विभारस्य, सर्वजनीनस्य, अपलाप प्रसंगात, किन्तु कचित आख्यात शब्दों पी वाक्यम इत्य अत्रभर्थरेहे अभिप्रायाहा, दुतियहा, पक्षाहा, वाक्य विशहे, संघात हा, वाक्यम, इत्य पी उक्तम, केवल आख्यात शब्दस्य, यथा नवाक्यत्वं, तथा केवल सुबंतस्य, द्वारम इत्यादेहे, नवाक्यत्वं, तत्र नियमेन पिधान क्रियायाहा, अनुपस्थ तेहे, इति भावाहा, संघात वर्तनी जाती वाक्यम, इति तृतियम लक्षनम भरतिरना कतितं, सु प्रतिपूरुषं प्रतिउच्चारणं प्रतिक्षणं भिद्यमाने पी देवधत्य गाम अभ्याज दंडेन इति वाक्य एकत्व प्रत्य भिज्याभवति तत्र प्रतिपूर्शं प्रतिउच्चारणं प्रतिक्छणं चा भिद्यमाने पदसंगाते वाचकत्वं नसंभवति शक्तेर आनंत्य व्यभिचारदोशप प्रसंगात अताह पदसंगात गतायाह जाते है एकस्या एव वाचकत्वं इति तस्या एव वाक्यत्वं इति अभ तत्र वरण पद आवाप उद्धार कल्पनायाम पिवस्तो वरणाह पदानिवा तत्र नसंति इती तथाच उक्तम यथैव एव सरवार्थ प्रत्या प्राविभज्यते द्रश्य भेदानु कारेण वाक्यार्थानु गमस्त था इती पंचमह पक्षा क्रमह वाक्यं पदानाम क्रमह पुर्वापर्यं पूर्वापरी भूतानी पदान्यव वाक्यं इती केचन अपरे स्विकुरुवंति एतनमते वाकिस्फोटस्य सखंडत्वं पद समुदाया रभधत्वं चेती तथा चकतितं संत एव विशेशाये गम्यंते न वाक्यम अभिधायकम इती सश्ठा पक्षाह वर्तते बुद्ध्य अनुसंग्रती वाक्यम इती अन्नी एतस्मिन्मते वाक्यम खंडम तत्र पदानी नसंती किन्तु पदानी पद बुद्ध्यस्चा कल्पितानी तत्र पद बुद्धी नाम कल्पितानाम क्रमेण उपसंगा रहा, इती पद समुदाय रूपत्तों बुद्ध्या प्रकल्पय वाक्यत्त व्यभा रहा सप्तमह पक्षाह वाक्य विशय वर्तते आध्यम पदम वाक्यम आध्यम पदम वाक्यम इत्याधि केशांचिन मतम अस्विन मते अनेक पदारब्धम सखंडम वाक्यम अस्विन पक्षे प्रधमोपस्थितत्वात शक्तावच्छेदकान पूरुवीकलपनायाम लागवाच्या आध्यम पदमेव वाचकम इतर पदानितू तत सहकारेणी तत शक्ति द्योतकानी यथा साक्षात क्रियते इत्यत्र साक्षात पदेन साक्षात कारवाचकम साक्षात पदमेव अत्र साक्षात कारवाचिकं क्रियते इति तू पूरो पदस्य तदर्थे शक्ति द्योतक अत्वम इति आध्य पदस्य वाक्यत्वम अत्र सिध्यती प्रथक सर्वं पदम साकांग्षम इत्यपी अश्टमा पक्षा वाक्य विशय वर्तते अर्थात प्रथक सर्वं पदं साकांग्षं वाक्यं इति वादिना मयं भावः वाक्यात प्रथक कारे पदांतर साकांग्षं सर्वं आध्यं मध्यं अंत्यं चा समुधितं वाक्यं इति तेशाम अभिप्राया हा। किन्चा एशू वाक्य विकलपेशू पक्षद्वयं समागतम सकंड वाक्य पक्षभ, अखंड वाक्य पक्षचे थी तत्र जाति संघ्ञात वर्तनी एको अनवैवा शब्दह बुध्य अनुसंग्रति इती त्रीनी लक्षणानी अखंड वाक्य पक्षभ ववन्ती आख्यात शब्दाहा क्रमहा संगात आध्यम पदं प्रतक्सरवं पदं साकांग्षम इती पंच लक्षणानी साखंड पक्षे आगतानी भवंदी एव मेव मेमान सकाह अपि वाक्य विशय एवं कथेंती श्रोत्राग्राहिया वरणा एव शब्दाह वाक्यम तेशाम एव वाच कत्वम अर्थात अर्थप्रत्याय कत्वम इती तेशाम अभिप्रायाहा नईयाई कस्तु वर्णा एव समुधिताहा पदवाक्य भावम आपन्नाह अर्थप्रत्याय काहा इती बुरुवते अता तेशाम मते वर्णा एव समुधिताहा इती तेशाम मते वाक्यत्वं भवती वेदांति नाम मते इतु वाक्य सरूप मेवमस्ती तत्र वेदांति ना कत्यंती प्रत्येक वर्णा अनुभव भावित भावना निचय लब्ध जन्म स्मृति दरपना रूढ वर्णा माला वाक्यम इती सांख्य मते वाक्य सरूप में वमस्ती सांख्या कार्याना वरणाना में वाचकत्त मिच्छनता हा वया करना भी मतम इस्फोट वादम भट्टा भी मतम वरणनित्यत्त्तम चा कथयंती एवं रित्या वाक्य विशय भवद्भी अत्र ग्यातमस्ती अधुना वाक्य निर्माने केके विशया हा अत्र अंतरभूता भवन्ती तेशां विशय अत्र संख्या वाचका शब्दा एकम आरभ्य नव नवती उत्तर नव शत परयंतम संख्या वाचका शब्दा भवन्ती ए एकम दुए त्रीनी चत्वारी इत्यादीनी, दशताह परम समस्त पदम भवती यथा एकादश, द्वादश, त्रयोदश इत्यादया, वाक्यत्वेने तू संख्या शब्दाह, संख्याभ्या क्रियावर्ति गणने प्रियुजनते यथा दुई पचामी, त्रिफपचामी, पंचकृत्वा खादामी, इत्येवमादया शब्दाह, अत्रवधेयमस्तियत एकपदे नशत शब्दाह, हस्र शब्दाह, लक्षशब्दाह, लक्षशब्दाह, चस्विक्रियंते, संख्यावाचका शब्दाह, स्तावत प्रथमह, दुतियाह, तृतियाह, चतुर्थाह, तुरियाह, तुर्याह, इत्यादयाह, संखेय वाचका, संखेय वाचका, संख्या, वाचकाit, प्रथक भवंति, इत्य भवद भी, वेधितव्याम. अर्थात आंगल भाशायाम फस्ट चेप्टर, सेकेंड चेप्टर इती यद कथयंती तस्य अनुवादहा यद वयं कुर्मा संस्कृत भाशायाम यथा प्रथमा अध्याया अत्र प्रथमा इती पदम संखेय बोधकं भवती एव मेव पंच विम्षती तमह अध्याया पंच विम्षाध्याया इत्ते वम्रित्या संखेय वाचका नाम पदानाम प्रयोगा भवती आत्र एतत विवेधितव्यमस्ती यद संखेय बोधका शब्दास्तावद विशेशनत्वेन प्रयुज्यंते अत्र एते शाम लिंगम विशेश्यानुरोधेन भवती यदा प्रथमा प्रतब मां बालिक इती पुल्लिंगे, प्रतमां बालिक इती श्री लिंगे, प्रतममं पुस्तकं इती नपुम्संक लिंगे। अनुषारनी भवती इति भवत भी अवस्यम वेधितव्यम किन्चा अस्विन विशेशन विशय उक्तम वर्तते यल लिंगम यदुवचनम याच विभक्ती विशेश्यस्य तदलिंगम तदुवचनम साच विभक्ती विशेशनस्यापी इति वचनम अत्र प्रमानमस्ती संस् प्रत भाशायाम दुविधानी पदानी भवंती सुवंतम तिगंतम चा सु अउजस इत्यादया प्रत्याह यस्य अंते जायंते तानी सुवंत बोधकानी पदानी कत्यंते यथा रामहा, कृष्णहा, श्री, ज्यानम इत्यादीनी पदानी सुवंत पदानी भवंती तिप्तस जी इत्यादया प्रत्या येशामंते भवंती तानी तिगंतानी पदानी भवंती यथा पचती पठती इत्याधी अत्र अयम विशेशा यत सुप प्रत्याह प्राथिपती के भ्या भवंती तिंग प्रत्यास्तु धातु भ्याह जायंते इती अधुना वचनम संस्क्रत भाषायां वचनानी भवंती संस्क्रत भाषायां त्रीनी वचनानी भवंती एक वचनम दिवचनम भुवचनम चेती एकम वस्तु बोधनार्थम एक वचनम प्रियुज्यते वस्तु द्यम बोधनाय दिवचनम प्रियुज्यते वस्तु त्रेम बो इदानीम सर्वनाम पदविशय वयम जानीमहा सर्वनाम पोधक पदानी संस्कृत भासायाम पंच त्रिम्षत वरतंते सर्व विश्य उभ उभय डतर डतं युश्मद अस्मद भवत इत्यादय हा शब्दह वरतंते सर्वेशाम करते एशाम शब्दानाम प्रियोगा भवती ते शब्दा सर्वनाम बोधका भवंती यथा देवधता पठती सह पठित्वा खादती अत्र सह इती सर्वनाम बोधकं पदम देवधत से स्थाने प्रियोगतं अता सर्वनाम शब्दा त्रिश्वपी लिंगेश प् पदानाम अपिविशय ग्यानम भवताम अपेक्षितम, संस्कृत भाषायाम अव्यय बोधक पदानी भुरी संती, तेशाम अव्ययानाम वाक्निरमाडे महदियोगदानम भवती, ये तेशाम क्रते पदसमुच्य पदानी वाक्य समुच्य पदानी इती पदाभ्याम अपिव वचनेशु चा सरवेशु एन्नव्य इति तद अव्ययं ईति कानीचन प्रसिद्धान अव्ययान यथा अथ आपी इति इव एव एवं चा नूनं यथा तथा यावत तावत नूनं पुनहा किल खलू इत्यादीन संस्कुत भाशायां वयं पदे-पदे पश्या महा एतेशां प्रयोग विश्यं संक्षेपेण वयं जानी महा अत शब्दस्य कस्याम अवस्थायां प्रयोगो भवती अत इत्यव्यम मंगलार्थे, अनंतरार्थे, आरंबार्थे, प्रशनार्थे, कार्शनार्थे चा अधिकारार्थे, प्रदिग्यार्थे, समुच्यार्थे चा प्रयोग जते यथा मंगलार्थे अधिकारार्थे चा अथा तो ब्रह्म्ह जिग्यासा इतिवाक्य अत शब्द अनंतरार्थे अधप्रजानामधिपप्रभाते अस्मिन वाक्य अधिती अव्यवोधकं पदम अनंतरार्थे प्रियुक्तं अर्थात निशा अनंतरम प्रातक काले इत्यर्था प्रश्नार्थे अतशब्दा अधशक्तोशिभोग्तुम् अस्मिन वाक्य अतशब्दा प्रश्नार्थे प्रिउप्ताव रतते समुच्यार्थे भीवो अथ अर्जुनाहा भीवा अर्जुनस्चा इत्यर्था एवमरित्या अतशब्दाह एशु अर्थेशु संस्कृत भा प्रियुग्यते अर्थाप अपिततो वर्धते इती प्रश्नार्थे वर्धते संदे आर्थे अपि चोरो भवेत अत्र अपि शब्दा संदे आर्थे प्रियुक्ता एवमेव इती इती पदम इती शब्दा कस्चिद वचनानी यथा उक्तानी तथयो बोधाईतुं क्रियते यथा ब्रह्मसत्यम जगन मिथ्या इती शंकराचार्याह उचुहु दध्याम इती रामो माम उवाचे अत्र इती शब्दाहा कस्य चिद वचनम यथा उक्तम तथियो बोधहितुम क्रियते एव मचा इती शब्दस्य बहुष同 अर्थेशु प्रियोगहा वर्धते तथा चोक्तम इती स्वरूपे सानीध्ये विवक्षानियमेमते हेतौ प्रकार प्रत्यक्ष प्रकाशे अप्यवधारने एवमर्थे समाप्तो उस्याद इती शब्दाह उत्यश प्रियोगहा विधेय कानी चा प्रश्न बोधकानी पदानी भवंती इती अत्रोच चते किम शब्दहा वा शब्दहा अपि शब्दहा कुत्र शब्दहा कदा शब्दहा कति शब्दहा कथम शब्दहा कुतह शब्दहा किम अरथम क्वा इत्यादयाह शब्दहा वाक्य निर्मान काले प्रश्न पश्या महा यृथा किम शब्दस्य किम करोती सुवा कि करिष्यती नागमिश्यति किम एसु सरवेश्व क бол्क술 किम इति पदं प्रश्नार्थे प्र्युक्तम वर्तते। एव मेव वाशब्दापी प्रश्नार्ते प्रियुज्यते एवं वा सह एवं कुर्तेवा यह भवन्ता आगताव अत्रवाक्येशुप्रियुक्तम वा इत्यव अव्यव बोधकं पदम प्रश्नार्ते एवस्ति पाणनी सूत्रेश्वपी वायत्याकारकं पदम भहुत्र वर्तते तत्रतु वायति पदम सर्वत्र विकल्व बोधकं एव यथा वाल्यपी वासरूप अस्त्रियाम वायव इत्यादी सूत्रेशु वायति शब्दाह विकल्व बोधका एव नाचा एभी सूत्रे ही वाहिति पदं विकलपार्थ बोधकं इतिवाच्यं आध्यन्तो टकितो इति सूत्रे महाभाशे वाहिति पदं प्रश्न वाच कत्वेन प्रियुक्तं यथा अस्तिवा इह कस्चिद पुरुशारंभा तरी अनेन भाश्य वचनेन इदं प्रमानितं भ कदा इति शब्दो पि प्रश्नार्थे प्रियुज्यते कदा इत्य सर्था कस्मिन काले यथा कदा अगच्छती कदा पठती इत्यादीन उदाहरनानि भवंती कति शब्द अपि प्रश्नार्थे प्रियुज्यते यथा संख्या भिन्न परिमानात्मकं उत्तरं भवती तत् कथम इत्यस्य अर्था है केन प्रकारेण यथा उदाहरनम वयं पश्यामह विश्विध्यालयाह कथमस्ती इत्यादी स्थलेशु कथमिति पदम प्रश्णवाच कत्वेन प्रयुक्तम। कथम इत्यस्य अर्था केन प्रकारेन कथम भूताह इती। कुताह इत्येतस्य पदस्य अर्था द्वयम वर्तते। क्येन कारणेन कस्मात प्रदेशात इती किन्तु एतयो हो ध्यो अर्थयो हो कस्मात प्रदेशात इत्यस्पिन अर्थे एव प्रयोगः विधेयाहा। यतोही केनकारणेन इत्यस्पिन्नर्थे किमर्थम इति प्रथक पदम वर्तते एवंच भवान कुतह आगतवान कुत्र गमिष्यती इत्यादी प्रयोगेशु कुतह इति पदम प्रश्नवाच कत्वेन प्रयुक्तम। किमर्थम इदम विवाक्ये प्रश्नार्थम प्रयुज्यते यथा किमर्थम विलंबेन आगतवान, किमर्थम कोला हलम करोती, किमर्थम पठती इत्याधी उदाहरनेशु किमर्थम इति पदम प्रश्नवाच कत्वेन प्रयुक्तम। अत्र इदम अबधेयमस्ती यत किमर्थम इती शब्दस्य त्रिशु लिंगेश वेहवारो भवती यता किमर्थम अयम यतनहा इती पुल लिंगे किमर्था सावाणी इती स्त्रिलिंगे किमर्थम फुस्तकम इती नपुमसक लिंगे कोचिच्चा पदम इदम अव्या यार्थ प्रश्नार्थे प्रयुक्तम। प्रश्नार्थे प्रयुक्तम। प्रश्नार्थे प्रश्नार्थे प्रयुक्तम। प्रश्नार्थे प्रश्नार्थे प्रिचे प्रयुक्तम। इत्यादिकं सरवं भवंताह एतस्मात अध्यायात ज्यातवंताह धन्यवादाह